नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DesiVimarsh के आज के इस विशेषांक में। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे चैनल को देख और सुन रहे हैं। आज हम एक बेहद अहम और सच कहूं तो गर्व करने वाली खबर पर बात करने वाले हैं, भारत में rafale fighter jet का निर्माण। जी हाँ, ये अब शुरू होने जा रहा है। टाटा और फ्रांस की जो मशहूर कंपनी है डसॉल्ट, उनके बीच एक ऐतिहासिक डील हुई है और इसने न, भारत की डिफेंस इंडस्ट्री में एक नया अध्याय सा जोड़ दिया है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या इस प्रोजेक्ट का मतलब है कि भारत अब खुद fighter jet बना पाएगा पूरी तरह से? क्या ये आत्मनिर्भर भारत की ओर वाकई एक बड़ा कदम है? तो आज हम आपको इस पूरी डील और प्रोजेक्ट के पीछे की जो बातें हैं वो आसान और सीधी भाषा में समझाएंगे, ताकि आप न केवल अपडेटेड रहें बल्कि ये भी समझें कि देश के लिए इसका सही मायनों में क्या महत्व है। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और वो जो घंटी है ना, बेल आइकन, उसे दबा दें ताकि आप हमारा अगला एपिसोड मिस न करें। और एक ज़रूरी बात, डिस्क्लेमर, इस चर्चा में दी गई सारी जानकारी विश्वसनीय समाचार पत्रों, भारत सरकार की वेबसाइट्स, न्यूज़ चैनलों और सोशल मीडिया स्रोतों पर आधारित है। हमने तथ्यों को आपके लिए सरल भाषा में प्रस्तुत करने की पूरी कोशिश की है। चलिए शुरू करते हैं। तो ताज़ा खबर यह है कि फ्रांस की Dassault Aviation और भारत की अपनी tata advanced systems limited यानी TASL, इन्होंने मिलकर एक समझौता किया है भारत में rafale fighter jet का fuselage बनाने के लिए।
जी हाँ।
Fuselage ये क्या होता है? मतलब विमान का मुख्य ढांचा या बॉडी, है ना?
बिल्कुल सही कहा। विमान का जो मेन स्ट्रक्चर होता है उसकी बॉडी। और यहाँ देखिए, ध्यान देने वाली बात यह है कि ये पहली बार हो रहा है जब डसॉल्ट फ्रांस के बाहर rafale का fuselage बना रहा है। ये बहुत बड़ी बात है।
अच्छा, पहली बार फ्रांस के बाहर।
जी हाँ, और ये काम Hyderabad में होगा। वहाँ एक डेडिकेटेड प्लांट बनाया जा रहा है। उम्मीद है कि ये 2028 तक तैयार हो जाएगा और फिर हर महीने दो fuselage बनाने की क्षमता रखेगा।
दो fuselage हर महीने, ठीक है। लेकिन fuselage बनाना तकनीकी रूप से ना इतना अहम क्यों माना जा रहा है? Fighter jet तो मतलब ध्वनि की गति से कई गुना तेज उड़ते हैं, तो जाहिर है बॉडी को बहुत मजबूत होना पड़ेगा, वो गर्मी, वो घर्षण सब झेलना पड़ेगा।
हाँ बिल्कुल। बिल्कुल सही। ये कोई आसान काम नहीं है। मटेरियल साइंस, इंजीनियरिंग, बहुत कुछ लगता है इसमें। लेकिन देखिए, यहाँ ये समझना भी बहुत ज़रूरी है कि ये पूरा fighter jet बनाना नहीं है।
अच्छा।
हाँ, विमान का जो सबसे जटिल, सबसे अहम हिस्सा होता है वो है उसका इंजन, जेट इंजन। और इस डील से भारत को इंजन बनाने की तकनीक वो नहीं मिल रही है।
ओहो, तो इंजन तकनीक इतनी ज्यादा जटिल है?
बहुत ही ज्यादा। आप अंदाजा लगाइए, पूरी दुनिया में गिने चुने देश हैं, शायद रूस, अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, बस यही हैं जो आधुनिक fighter jet इंजन बना सकते हैं। चीन भी इतनी तरक्की के बावजूद अभी इसमें पूरी तरह महारत हासिल नहीं कर पाया है।
अच्छा, चीन भी नहीं।
जी, भारत भी देखिए बरसों से अपना कावेरी इंजन बनाने की कोशिश कर रहा है डीआरडीओ के तहत, पर वो एक बहुत बड़ी चुनौती बनी हुई है। तो ये fuselage भारत में बनेगा जरूर, टाटा बनाएगा, लेकिन फिर इंजन फिटिंग के लिए इसे वापस फ्रांस ही भेजा जाएगा।
तो मतलब जैसे बस की बॉडी यहाँ बन जाए पर इंजन कहीं और से आए।
बिल्कुल सही उदाहरण है, एकदम वैसा ही समझिए। तो जहां ये डील भारत की manufacturing क्षमता को बढ़ाती है, इसमें कोई शक नहीं, खासकर एरोस्पेस स्ट्रक्चर्स में, वहीं ये हमें fighter jet तकनीक के दिल यानी इंजन के मामले में आत्मनिर्भर नहीं बनाती। ये एक महत्वपूर्ण औद्योगिक कदम है, हाँ, पर तकनीकी आत्मनिर्भरता का वो बड़ा मील का पत्थर नहीं है जिसकी शायद कुछ लोग उम्मीद कर रहे हों।
समझ गए। अच्छा, अब इन कंपनियों के बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं। Tata advanced systems TASL, ये कब से है इस क्षेत्र में?
टीएसएल, हाँ, ये 2007 में बनी थी और ये रक्षा और एरोस्पेस में ही काम करती है। ये पहले से ही काफ़ी काम कर रही है। बोइंग, लॉकहीड मार्टिन जैसी बड़ी विदेशी कंपनियों के लिए विमानों, हेलीकॉप्टरों, ड्रोन्स, मिसाइल सिस्टम्स के पुर्जे बनाती रही है।
अच्छा।
और अपने स्वदेशी सिस्टम भी बनाते हैं, जैसे आकाश एयरफोर्स लॉन्चर, यूएवीज वगैरह। और Dassault Aviation, वो तो खैर फ्रांस की बहुत पुरानी और दिग्गज कंपनी है, 1929 से। मिराज 2000 और अब rafale जैसे मशहूर विमानों समेत 10,000 से ज्यादा एयरक्राफ्ट बना चुकी है कंपनी।
हम्म। और rafale का भारत से जुड़ाव तो सिर्फ इस नई डील तक ही सीमित नहीं है ना? हमने पहले भी खरीदे हैं ये जेट्स?
जी हाँ, बिल्कुल। 2016 में वो बड़ी डील हुई थी 36 rafale जेट्स खरीदने की, करीब अट्ठावन हजार करोड़ रुपए, यानी 7.8 बिलियन यूरो के। उनकी डिलीवरी 2022 में पूरी हो गई थी।
हाँ, वो तो याद है।
और अभी हाल ही में नौसेना के लिए भी 26 और rafale मरीन जेट्स खरीदने की बात आगे बढ़ी है। ये वो जेट्स हैं जो एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट करते हैं और इन्हें ज़्यादा एडवांस माना जाता है। इसकी लागत लगभग तिरसठ हजार करोड़ बताई जा रही है।
लेकिन वो जो 2016 वाली डील थी, उस पे तो काफी विवाद भी हुआ था, जहां तक मुझे याद है।
हाँ, हुआ था। काफी राजनीतिक बहस छिड़ी थी। उस समय की जो विपक्षी पार्टी थी, कांग्रेस, यूपीए, उन्होंने आरोप लगाए थे कि मोदी सरकार, एनडीए ने यूपीए के समय जो डील प्रस्तावित थी 126 जेट्स की, उसके मुकाबले बहुत कम जेट्स, सिर्फ 36 खरीदे, और वो भी काफी ज्यादा कीमत पर, लगभग तीन गुना प्रति जेट।
तीन गुना?
हाँ, ऐसा उनका आरोप था कि प्रति जेट करीब 1100 करोड़ रुपए ज्यादा दिए गए। और ये भी कहा गया है कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर, मतलब तकनीक का हस्तांतरण भी नहीं मिला, और डील से एंटी करप्शन क्लॉज भी हटा दिया गया।
अच्छा, तो फिर सरकार का क्या जवाब था इस पर?
सरकार का अपना तर्क था। उन्होंने कहा कि इन जेट्स में भारत की ज़रूरत के मुताबिक खास बदलाव किए गए हैं, इंडिया स्पेसिफिक एनहांसमेंट्स, जैसे कि मीटियोर और स्कॉल्प जैसी खतरनाक मिसाइलें ले जाने की क्षमता।
हम्म।
और कीमत में ये अपग्रेड्स और साथ ही तीस फीसदी का ऑफसेट क्लॉज भी शामिल था, जिसके तहत डसॉल्ट को डील की रकम का एक तय हिस्सा वापस भारत की ही डिफेंस या एरोस्पेस इंडस्ट्री में निवेश करना था।
सरकार ने इसे गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील बताकर पारदर्शिता का भी दावा किया था।
और ये मामला सुप्रीम कोर्ट भी गया था शायद।
जी हाँ, गया था। सुप्रीम कोर्ट ने जांच की याचिका खारिज कर दी थी। कोर्ट का कहना था कि प्रक्रिया में कोई गड़बड़ी या किसी निजी कंपनी को, जैसे अनिल अंबानी की कंपनी का नाम आ रहा था, उसे फायदा पहुंचाने के कोई सबूत नहीं मिले।
अच्छा, हाल में भी कुछ खबरें आई थी राफेल को लेकर, अ, पाकिस्तान के कुछ दावों के बारे में सुना था।
हाँ, वो एक खबर आई थी। कथित ऑपरेशन सिंदूर के बाद पाकिस्तान ने दावा किया था कि उन्होंने राफेल को मार गिराया है। हालांकि भारत सरकार ने इसकी कभी पुष्टि नहीं की। ये अपुष्ट खबरें थी।
लेकिन इन खबरों का कुछ असर हुआ?
असर ये हुआ कि इन अपुष्ट दावों के बाद डसॉल्ट के शेयर्स में कुछ गिरावट देखी गई थी और इससे फिर सवाल भी उठने लगे थे कुछ सर्कल्स में कि क्या राफेल वाकई उतना सक्षम है जितना इसका प्रचार किया गया, खासकर उसके जो सेल्फ अवेयरनेस और अर्ली वार्निंग सिस्टम्स हैं उनको लेकर, और क्या भारत को दूसरे विकल्पों पर भी विचार करना चाहिए था, जैसे अमेरिकी एफ थर्टी फाइव या रूसी सू फिफ्टी सेवन।
हम्म, ये सवाल तो उठेंगे ही। और एक अटकल ये भी सुनी थी कि शायद इन पाकिस्तानी दावों से जो थोड़ी नकारात्मक छवि बनी, उसे कम करने के लिए ही डसॉल्ट ने टाटा के साथ ये fuselage डील जल्दी से फाइनल कर दी, ताकि मेड इन इंडिया वाले पहलू पर फोकस चला जाए।
देखिए, ये सिर्फ अटकलें हैं, मतलब इसका कोई ठोस आधार या सबूत नहीं है। लेकिन हाँ, टाइमिंग को लेकर लोग सवाल उठा सकते हैं। पर असल बात यह है कि ये सब भारत की रक्षा तैयारियों के लिहाज से बहुत अहम है। वायुसेना खुद कहती है कि हमें करीब 45 फाइटर स्क्वाड्रन चाहिए, जबकि अभी हमारे पास लगभग 33 ही ऑपरेशनल है। तो ज़रूरत तो है।
तो दोस्तों, ये था आज का पॉडकास्ट DesiVimarsh पर राफेल टाटा डील पर ये हमारी पड़ताल थी। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी और कुछ स्पष्टता मिली होगी। विश्लेषण से ये तो साफ है कि भारत एरोस्पेस मैन्युफैक्चरिंग में बेशक एक कदम आगे बढ़ा है, पर फाइटर जेट तकनीक के सबसे अहम हिस्से यानी इंजन, उसके लिए हम अभी भी दूसरों पर ही निर्भर है।
बिल्कुल। और सोचने वाली बात यही है कि क्या भविष्य में इस तरह की और साझेदारियां भारत को रक्षा तकनीक में वाकई आत्मनिर्भरता की ओर ले जाएंगी, या ये निर्भरता का ही एक नया रूप साबित होंगी? ये एक बड़ा सवाल है।
बिल्कुल। अगर आपको ये वीडियो जानकारीपूर्ण लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अगर आप ऐसी ही करंट अफेयर्स और देश से जुड़ी जटिल खबरों को आसान भाषा में समझना चाहते हैं तो हमारा पिछला पॉडकास्ट ज़रूर देखें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, वो बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि अगली बार जब हम ऐसी ही एक और ज़रूरी बात लेकर आएं तो आपको सबसे पहले पता चले। मिलते हैं अगली बार एक और प्रेरणादायक और सोच को झकझोरने वाले पॉडकास्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।